दिल्ली में क्या खिचड़ी पक रही है? दिल्ली में मुख्यमंत्री मौजूद रहे, दिल्ली में नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र प्रसाद भट्ट मौजूद रहे, दिल्ली में उत्तराखंड की राजनीति के प्रमुख नेता भगत सिंह कोश्यारी मौजूद रहे। तीनों की मुलाकात होती है, तीनों लोग मिलकर क्या चर्चा करते हैं। एक तस्वीर जब सबके सामने आई तो पता चला महेंद्र प्रसाद भट्ट मुख्यमंत्री और भगत सिंह कोश्यारी की एक मुलाकात हुई है। खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के सोशल मीडिया पेज पर इस तस्वीर को जारी किया गया है। मुख्यमंत्री गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात कर चुके हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की मुलाकात जेपी नड्डा साहब और कई वरिष्ठ पार्टी के नेताओं से लगातार होती भी रहती है। और चूंकि इस समय नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष हैं महेंद्र प्रसाद भट्ट, वो भी दिल्ली पहुंचे, तो क्या ये इत्तेफाक था कि जिस समय मुख्यमंत्री दिल्ली में हैं उसी समय महेंद्र प्रसाद भट्ट के भी तारीखें तय की गई या समय तय किया गया वरिष्ठ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से मुलाकात का? और ये भी क्या कोई इत्तेफाक है कि जिस दौरान मुख्यमंत्री उत्तराखंड के, नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष उत्तराखंड के दिल्ली में हैं, उसी समय महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी भी दिल्ली में हैं? ये सारी चीजें ऐसी हैं जिन पर आज हम चर्चा करने की कोशिश कर रहे हैं। अपने इस प्रकरण पर मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आप तमाम सम्मानित दर्शकों से मेरा अनुरोध, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. उत्तराखंड के दिग्गज नेताओं की दिल्ली दौड़ हमेशा ही होती रहती है। दिल्ली मतलब उत्तराखंड के जो भी नेता हैं उनके आलाकमान, उनके हाईकमान दिल्ली में ही तैनात रहते हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सरकारी काम से दिल्ली में थे, नीति आयोग की बैठक थी, केंद्र के कई बड़े नेताओं से पुष्कर सिंह धामी मुलाकात कर रहे थे। उत्तराखंड में बुनियादी सुविधाओं के विकास के लिए मुख्यमंत्री ने गृह मंत्री से मुलाकात की, संचार मंत्री से मुलाकात की। इसके अलावा भी कई केंद्रीय कैबिनेट के वरिष्ठ मंत्रियों से पुष्कर सिंह धामी ने राज्य के आर्थिक संसाधन बढ़ाने पर बातचीत की। नीति आयोग की बैठक सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण मानी जा रही थी कि नीति आयोग की बैठक में मुख्यमंत्री आगे के भविष्य पर चर्चा करेंगे और बड़ा खाका नीति आयोग के सामने खींचने की वो कोशिश करेंगे। लेकिन मुख्यमंत्री सरकारी काम को अंजाम दे रहे थे, सरकारी कामों की बैठकों में व्यस्त थे, अपने राजनीतिक आकाओं से भी वो मुलाकात कर रहे थे। लेकिन ठीक इसी समय उत्तराखंड प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के महेंद्र प्रसाद भट्ट भी दिल्ली के दौरे पर थे। उनकी बीएल संतोष से मुलाकात हुई जो महामंत्री संगठन है। महेंद्र प्रसाद भट्ट की मुलाकात जेपी नड्डा से हुई जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं पार्टी के। इन मुलाकातों को सामान्य ही माना जा रहा था, औपचारिकता भर माना जा रहा था। लेकिन एक तस्वीर सबके सामने आई और इस तस्वीर में तीन बड़े दिग्गज नेता साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं। पुष्कर सिंह धामी, महेंद्र प्रसाद भट्ट, भगत सिंह कोश्यारी के साथ हैं। भगत सिंह कोश्यारी के साथ हैं मतलब तीन लोगों के बीच में जाहिर सी बात है कोई सरकारी बिजनेस की बात नहीं हुई है, ये औपचारिक रूप से मुलाकात हुई है या अनौपचारिक रूप से मुलाकात इसको कहा जा सकता है कि एक शिष्टाचार मुलाकात है। भगत सिंह कोश्यारी के ही तमाम उत्तराखंड के भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो शिष्य कहे जाते हैं और पुष्कर सिंह धामी और भगत सिंह कोश्यारी का जो रिश्ता है वो बॉस और कर्मचारी का रिश्ता नहीं है, बल्कि गुरु और शिष्य का चेला है। अगर पुष्कर सिंह धामी को कोई बड़ा काम उत्तराखंड के संदर्भ में करना है तो वो अपने राजनीतिक आकाओं से या भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के सामने हो सकता है कि कुछ कहने में संकोच कर जाएं या हिचक जाएं, लेकिन भगत सिंह कोश्यारी से वो अपनी बात बहुत खुलकर कह सकते हैं, अपना प्लान उनको बता सकते हैं। अब यहीं पर बात हो रही है कि वो प्लान क्या हो सकता है। वैसे एक बात मैं स्पष्ट कर दूं कि हमारे पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि किस बड़े प्लान को लेकर पुष्कर सिंह धामी और महेंद्र प्रसाद भट्ट की मुलाकात भगत सिंह कोश्यारी से हुई है। और क्या ये सिर्फ एक इत्तेफाक ही है कि भगत सिंह कोश्यारी भी उसी समय दिल्ली में मौजूद रहे जिस दौरान पुष्कर सिंह धामी थे और महेंद्र प्रसाद भट्ट थे? क्या ये कोई प्री प्लान का हिस्सा था? ये भी एक समझने की आवश्यकता है। और जो बात मैं कह रहा था कि भगत सिंह कोश्यारी के सामने अपने दिल की बात पुष्कर सिंह धामी कह सकते हैं, वो बात हो सकता है पुष्कर सिंह धामी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ या उनके सामने ना कह पाएं, गृह मंत्री अमित शाह के सामने भी ना कह पाएं। और उत्तराखंड में अगर उनको कोई बड़ा बदलाव करना है तो इसके लिए भगत सिंह कोश्यारी की सहमति होनी आवश्यक है। मैं एक बार फिर बता दूं कि हमारे पास ऐसी अभी तक कोई जानकारी स्पष्ट नहीं है कि उत्तराखंड में कोई बड़ा फैसला होने जा रहा है, लेकिन राजनीति जो है वो चर्चाओं पर चलती है, कयासबाजी पर चलती है, अटकलों पर चलती है, जिसे अंग्रेजी में स्पेकुलेशन भी कहा जाता है। तो क्या ये स्पेकुलेशन किया जा रहा है कि उत्तराखंड में मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है, जिसकी अटकलें पिछले कई दिनों से लगाई जा रही थी। अटकलें इस बात की भी लगाई गई थी कि प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी उत्तराखंड में बदल सकती है, वो अटकलें सही साबित हो गई। तो क्या ये अटकलें हैं कि उत्तराखंड में मंत्रिमंडल विस्तार के लिए भगत सिंह कोश्यारी के साथ उत्तराखंड के प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री ने मुलाकात की है कि अगर वो कोई खाका खींचने की कोशिश करें और राजनीतिक आकाओं के साथ बातचीत हो रही हो तो उससे पहले भगत सिंह कोश्यारी से मार्गदर्शन प्राप्त कर लिया जाए या भगत सिंह कोश्यारी को साथ में ले लिया जाए और उनके जरिए संदेश आला कमान तक पहुंचाया जाए।
भगत सिंह कोश्यारी उत्तराखंड की राजनीति से भले ही अप्रत्यक्ष रूप से दूर हैं, वो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं, संवैधानिक पद पर हैं, लेकिन वो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उत्तराखंड से वो सांसद रह चुके हैं नैनीताल उधम सिंह नगर सीट से, और उत्तराखंड की राजनीति में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष हस्तक्षेप सीधा-सीधा कह सकते हैं कि भगत सिंह कोश्यारी का रहता ही है और आलाकमान की भी इसमें सहमति होती ही है। उत्तराखंड में बीजेपी के बीच में लगातार इस बात की चर्चा है कि मंत्रिमंडल में अभी गुंजाइश है, मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है और इस कयासबाजी के बीच में कई विधायकों की दौड़ दिल्ली दरबार तक होती रहती है। दौड़ इस बात को लेकर भी होती रहती है कि पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ताओं को एडजस्ट किया जाना है, संगठन के निष्ठावान लोगों को महत्वपूर्ण दायित्व दिए जाने हैं, राज्य मंत्री या कैबिनेट स्तर के मंत्री का दर्जा दिया जाना है और उसके लिए भी लंबे समय से लॉबिंग चल रही है। एक बात और स्पष्ट करूं कि मुख्यमंत्री से कई मीडिया कर्मियों ने सीधा-सीधा सवाल पूछा कि मंत्रिमंडल विस्तार की गुंजाइश है या नहीं है। पिछले एक डेढ़ महीने में जब 100 दिन सरकार के पूरे हुए थे, उस समय भी मुख्यमंत्री ने बहुत स्पष्ट शब्दों में कहा था कि जैसी जरूरत होगी वैसा निर्णय पार्टी करेगी। यानी कि इशारों इशारों में मुख्यमंत्री ने बताया था कि गुंजाइश बनी है और जिसको एडजस्ट किया जाना है उसके लिए रास्ता तलाशा जा सकता है। ये हिंट, ये इशारा मुख्यमंत्री पहले भी कई बार दे चुके हैं। साफ शब्दों में इसलिए कोई बात राजनीति में नहीं कही जाती क्योंकि हर बात के कई मतलब निकलते हैं और जब तक अंतिम फैसला नहीं हो जाता तब तक बातें सीधा-सीधा नहीं कही जाती आमतौर पर राजनीति में। और ये जो मुलाकात है, ये जो तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, इसमें भी इस तरीके की सुगंध आ रही है कि उत्तराखंड में हो सकता है आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इस अमृत महोत्सव के बीच में कुछ कार्यकर्ताओं को एडजस्ट करके दायित्व दे दिए जाएं और हो सकता है कि कुछ विधायकों की लॉटरी खुल जाए। लेकिन इस तरीके की भी कयासबाजी है कि मंत्रिमंडल के आकार में बढ़ोतरी या मंत्रिमंडल का आकार को बढ़ाने के साथ-साथ कुछ मंत्रियों को ड्रॉप करने की भी योजना बनाई जा सकती है, जिनकी परफॉर्मेंस पिछले 6-8 महीने में बेहतर दिखाई नहीं दी है, या जो नव नियुक्त मंत्री शामिल किए गए थे मंत्रिमंडल में, अगर उनकी परफॉर्मेंस भी बेहतर नहीं है तो उन्हें भी बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। खबर इस तरीके से भी आ रही थी कि मुख्यमंत्री खुद अपने कार्यालय में, यानी कि जो मुख्यमंत्री कार्यालय है, वहां पर भी एक बड़ा सेल बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और ये सेल हर प्रकार के एक्सपर्ट को उसमें समाहित करने की कोशिश करेगा। यह बहुत महत्वपूर्ण सेल है क्योंकि अभी तक इस दिशा में किसी भी मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड में कोई गंभीरता के साथ सोचा नहीं है। और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अगर इस बात को सोच रहे हैं और इस बात को भी हम समझें कि जिसकी परफॉर्मेंस बेहतर नहीं है या जो बार-बार परेशानी खड़ी कर रहा है या भविष्य में सरकार के सामने या मुख्यमंत्री के सामने किसी भी तरीके के परेशानी खड़ी कर सकता है, उसे अभी समय रहते बाहर का रास्ता दिखा दिया जा सकता है, क्योंकि आने वाले समय में पंचायत चुनाव, स्थानीय निकाय चुनाव होने हैं और 2024 की तैयारी बहुत स्पष्ट रूप से करनी है बीजेपी को जब लोकसभा का चुनाव होगा। तो उससे पहले क्या तैयारी हो सकती है, उस तैयारी का क्या यह हिस्सा है, ये बैठक उसी का एक रूप हमको नजर आती है, इसको अब देखने वाली बात होगी। आने वाले कुछ दिनों में तस्वीर साफ हो सकती है। हमने एक कयासबाजी में हिस्सा लिया था, अपने सूत्रों से पता कराया था कि उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी बदली जा सकती है, नए नेता को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। हमारा वो आकलन काफी हद तक बिल्कुल सटीक साबित हुआ था और 15 अगस्त से ठीक पहले उसकी जो है वो हम सब लोगों ने देख लिया है कि चार्ज ले लिया है महेंद्र प्रसाद भट्ट ने और वो काफी सक्रिय हो गए हैं। तो क्या ये भी एक कयास लगाया जा सकता है कि आने वाले कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में उत्तराखंड में मंत्रिमंडल के आकार में विस्तार हो सकता है या भारतीय जनता पार्टी के जो निष्ठावान कार्यकर्ता हैं उनमें से कुछ को दायित्व देकर महत्वपूर्ण पदों पर बिठाया जा सकता है। थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, तस्वीर शीशे की तरह कुछ दिन में साफ हो सकती है। साथियों, हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात करेंगे, लेकिन जाने से पहले दो विशेष आग्रह है हमेशा की तरह। ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए और इस चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। अगले रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मेरे को इजाजत दीजिए। नमस्कार।